हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे India women versus Australia women के बीच जो मैच होने वाला है फर्स्ट टी ट्वेंटी का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार से पाँच टीम प्लस आपको यहाँ पे वेदर न्यूज़, पिच रिपोर्ट, कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी टीम वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस बाई की पिक्स और क्या स्टैट्स रहेंगे, वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट है, बट उससे पहले इसे जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो जो वेन्यू रहने वाला है वो है यहाँ पे D R D Y Patil D I D Y Patil sports academy India. तो ये मुंबई मुंबई में मैच होने वाला है और वेदर रहेगा क्लियर, वेदर क्लियर है, इनका फिलहाल कोई चांस नहीं है। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। टीम कौन सी जीतेगी यहाँ पे वो है दोनों टीम के इक्वल चांस है, बट होम कंडीशन का क्या पता इंडिया को एक फ़ायदा मिल सकता है, तो क्या पता इंडिया जीत जाए, बट ऑस्ट्रेलिया टीम है सामने, तो कहीं ना कहीं बोलूँगा कि दोनों में से कोई भी टीम मैच विन कर सकती है। फॉर्मेट है टी ट्वेंटी का, एक्सपेक्टेड स्कोर 140 के आसपास आपको देखने को मिल सकता है और या उससे ऊपर, क्योंकि अच्छी खासी बैटिंग पिच है यहाँ पे, 140 प्लस आपको स्कोर देखने को मिल सकता है। बाई की पिक जो रहने वाली इसमें रहेगी दीप्ति शर्मा और यहाँ पे एशले गार्डनर, सेल की पिक रहेगी यहाँ पे मेघना सिंह। बाकी अगर बात की तो इस ग्राउंड पे सोफार सात मैचेस खेले गए हैं, एक मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और छह मैच जीती है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम। तो चेस करना आसान है। तो इससे एक चीज़ पता चलती है कि टीम बैटिंग जिसने पहले बैटिंग करी है वो हारी है ज़्यादा, और जो जीत सेकंड बैटिंग करती है वो जीतती है। तो इसलिए जो टीम पहले टॉस जीतेगी तो डेफिनेटली वो पहले बॉलिंग करने का फैसले लेगी और बाद में बैटिंग करेगी ताकि चेस अच्छे से हो सके। बाकी एवरेज स्कोर 143 रहेगा, कोई बड़ा हाई स्कोर टूर्नामेंट मतलब ग्राउंड नहीं है, एक बार भी 200 के ऊपर यहाँ पे स्कोर रहा नहीं है। पिच रिपोर्ट बताई जा रही है कि रेड सॉइल मतलब लाल मिट्टी, और डेफिनेटली यहाँ पे आपको बैटिंग पिच देखने को मिल सकती है और फास्ट बॉलर को यहाँ पे काफ़ी हेल्प मिलने वाले स्पिनर के कंपैरिजन में। तो यह फास्ट बॉलर की पिच है और यहाँ पे बाउंस वगैरह काफ़ी मिलेगी इस ग्राउंड पे, ध्यान रख के चलना इस चीज़ से। तो फास्ट बॉलर पर फोकस बनाए रखना। अब इंडिया वुमेन के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे ये जो एशिया कप हुआ था उसकी परफॉर्मेंस है, तो जस्ट फॉर मैंने इन्फॉर्मेशन लिखी है, इसको यूज़ करना तो कर सकते हो, अदरवाइज आप इसको हटा भी सकते हो। एशिया कप जीता था इंडिया की टीम ने फाइनल।
बाकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी, स्मृति मंधाना जो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, और यहाँ आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये सब एशिया कप की परफॉर्मेंस है कुछ मैचेस की। बाकी अगर बात किया तो number two batter good record in chase, तो यहाँ पे ध्यान रख के चलना, अभी रिसेंट में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में मंदना की रैंकिंग टी ट्वेंटी में नंबर टू पे है वुमेन में, और जो रिकॉर्ड है वो चेस के मतलब चेस करना पसंद करते हैं और सेकंड मतलब सेकंड बैटिंग करते हुए रिकॉर्ड अच्छा है। तो इसलिए अगर मंदना सेकंड बैटिंग करे या फिर इंडिया सेकंड बैटिंग करेगी तो आप वाइस कैप्टनसी या कैप्टनसी भी कर सकते हो स्मृति मंधाना को, ध्यान रख के चलना। पर इंडिया जब पहले बैटिंग करेगी शायद उस केस में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए प्रेफर नहीं करोगे, क्योंकि बैटिंग फर्स्ट करते हुए मंदना का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। बाकी यहाँ पे शेफाली वर्मा जो राइट हैंड बैट्समैन है, leg spin bowler, aggressive batsman है, हिटिंग कर लेती है और पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर रही थी एशिया कप में लेग स्पिन बॉलिंग करते हुए, तो जरूरत पड़ने पे स्पिन बॉलिंग कर सकती है। और इंटरनेशनल टी ट्वेंटी में जो रैंकिंग है वो नंबर सेवन है। तो इंडिया के दोनों ओपनर्स की जो रैंकिंग है वो इंटरनेशनल टी ट्वेंटी में टॉप टेन में है। ये राइट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन, आर का मतलब राइट हैंड बैट्समैन, एल का मतलब लेफ्ट हैंड बैट्समैन। बाकी अगर बात किया तो Jemimah Rodrigues left hand right hand batsman है। एशिया कप बहुत अच्छा रहा था, दो मैचेस में सत्तर के ऊपर स्कोर किया था, पैंतीस सत्ताईस। बट अभी रिसेंट में आपको पता है वुमेन बिग बैश हुई थी अभी एक महीने पंद्रह महीने पंद्रह बीस दिन पहले, तो उसमें यहाँ पे वुमेन बिग बैश में शेफाली वो सॉरी यहाँ पे जमाइमा रॉड्रिग्स का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं रहा था, बोल सकते हो सुपर फ्लॉप रही थी। एक मतलब टोटल भी सात आठ मैच खेली थी आई थिंक, उसमें पचास साठ रन भी मुश्किल से किए थे। तो एशिया कप के बाद जैसे ही वहाँ पे खेली तो वहाँ पे बिल्कुल फ्लॉप रही थी, इस चक्कर में लगता है कि फॉर्म थोड़ी अच्छी नहीं चल रही रिसेंट की। और इंटरनेशनल में जो रैंकिंग है वो नंबर एट पे है, ध्यान रख के चलना जमाइमा रॉड्रिग्स की। और एशिया कप में बहुत अच्छी फॉर्म में थी, जिसके कारण इंडिया ने एशिया कप भी विन किया। Harmanpreet Kaur right hand batsman, off spin play off spin bowler, captain captain भी रहने वाली हैं। और छत्तीस बारह तैंतीस ये परफॉर्मेंस रही है, ध्यान रख के चलना। और ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट खेलना पसंद करती हैं। और आपको याद होगा कॉमनवेल्थ फाइनल मैच जो रहा था उसमें भी ऑस्ट्रेलिया अगेंस्ट अच्छा बैटिंग की थी। और उससे पहले आपको दो हज़ार सत्रह का सेमीफाइनल याद होगा, फिफ्टी फिफ्टी ओवर वर्ल्ड कप का एक सौ पचहत्तर या एक सौ इकहत्तर मारे थे ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट। तो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट खेलना पसंद करती है हरमनप्रीत कौर, डेफिनेटली यहाँ पे अच्छा स्कोर कर सकती है। और आप वाइस कैप्टनसी या कैप्टनसी भी कर सकते हो, जरूरत पड़ने पर स्पिन बॉलिंग भी करेगी। Number one forty twenty number fourteen twenty ranking है टी ट्वेंटी में। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो है यहाँ पे Richa Ghosh wicket keeper plus right hand batsman, Asia cup में अच्छी परफॉर्मेंस आई थी एक दो मैच में, पावरफुल हिटर है, लंबे लंबे छक्के लगाती हैं, बट थोड़ा भरोसेमंद प्लेयर नहीं, इसलिए मैं जो अपोनेंट टीम के कैप्टन है और जो विकेट कीपर है जो ओपनिंग करने आएगी एलिसा हेली, उनके साथ जाने वाला, क्योंकि जो बैटिंग देखोगे तो वो ज़्यादा बेटर है एलिसा हेली की, तो इसलिए ऋचा घोष को ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना। बाकी दीप्ति शर्मा के बारे में बात करें तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, ऑफ स्पिन बॉलर है। अगर देखोगे यहाँ पे बैट्स इंडिया की बेस्ट ऑलराउंडर है और टीम में इसलिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए one of the best pick है। और डेफिनेटली यहाँ पे चार ओवर पूरे कंप्लीट करेगी और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करके देगी। यहाँ पे दीप्ति शर्मा कैप्टन या वाइस कैप्टन टीम में कर सकते हैं यहाँ पे दीप्ति शर्मा को।
बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे राधा यादव को ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना, क्योंकि इंडिया के पास दो left arm orthodox spin bowler है, गायकवाड़ और राधा यादव, जिसमें से गायकवाड़ बहुत बेटर ऑप्शन है और रेगुलर खेलती है इंडिया के लिए। और राधा यादव ठीक है, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि चार पाँच मैच में एक बार चलती है। बाकी रेणुका सिंह ऐसी पिच पे बॉलिंग डालना पसंद करेगी, क्योंकि जो रेणुका सिंह की खास बात है वो ये है कि पावर प्ले बॉलिंग अच्छी करती है, जहाँ बॉल स्विंग होती है। स्विंग करने का ये फ़ायदा मिलता है कि अभी आपने कॉमनवेल्थ गेम्स देखा होगा तो वहाँ पे पावर प्ले में ऑस्ट्रेलिया के चार विकेट, तीन या चार विकेट निकाल देते, फिर एक बार फिर किसी और टीम के अगेंस्ट तीन और चार विकेट। तो रेणुका सिंह का यह है कि अगर विकेट लेगी तो पावर प्ले में तीन चार विकेट निकाल के दे देती है। तो कहीं ना कहीं इसलिए मैं टीम में जरूर लेकर जाऊंगा। जिस तरीके से पिच बताई जा रही है कि फास्ट बॉलर को असिस्ट सपोर्ट करेगी, तो उसके अकॉर्डिंग रेणुका सिंह इंपॉर्टेंट बन जाए। अपने चार ओवर करेंगे, ध्यान रख के चलना। बाकी अगर बात किया गायकवाड़ को ले सकते हो, तीन से चार ओवर करेंगे। मेघना सिंह उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, सिंह करवाती है बट पूरे ओवर कंप्लीट नहीं करती और रेणुका ज़्यादा बेटर है। डेथ ओवर्स में आपको यहाँ पे रेणुका सिंह और दीप्ति शर्मा बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। अब देख रहा इंडिया के मैंने दस ही प्लेयर के नाम लिखे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ग्यारह प्लेयर में से कोई भी टीम खिला सकती है। क्या मेघना एक ओपनर है जो कि हिटर है और थोड़ी भरोसेमंद नहीं है, इसलिए मैं नहीं लूँगा टीम अगर खेलेगी भी तो। ये शर्वानी का डोमेस्टिक रिकॉर्ड अच्छा रहा इसलिए टीम में ले सकते हो, अब बट ऑस्ट्रेलिया की टीम के अगेंस्ट इतना आसान नहीं होगा, इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है। यस्तिका भाटिया के ना खेलने के चांस ज़्यादा क्योंकि ऑलरेडी ऋचा घोष खेल रही है। दियोल का चांस बन सकता है या फिर एक इंडिया का ऑलराउंडर के साथ जाना जाए देविका वैद्या, तो लेग स्पिन के पॉइंट ऑफ व्यू से टीम में ले सकती हैं। तो देविका वैद्या के खेलने के ज़्यादा चांस है और हरमनप्रीत ओ हरलीन दियोल के। इंपॉर्टेंट बॉलर के यहाँ पे मंधना, वर्मा, रॉड्रिक्स को फॉर्म देखे तो उतनी अभी वुमेन बिग बैश में अच्छी नहीं रही थी। बाकी मंधना यहाँ पे कौर, दीप्ति शर्मा, देन यहाँ पे बॉलिंग में देखोगे तो रेणुका और गायकवाड़, ये इंपॉर्टेंट बनेंगे इंडिया की टीम। ऑस्ट्रेलिया वुमेन के बारे में अगर बात की जाए तो एलिसा हीली है, right hand batsman plus wicket keeper, number one number nine है टी ट्वेंटी में रैंकिंग, और अभी वुमेन बिग बैश जो गया उसमें तीन सौ तीस रन बनाए थे, तो अच्छी ठीक ठाक फॉर्म में थी, अच्छी तो नहीं बोलूंगा बट ठीक ठाक फॉर्म में थी। प्लस विकेट कीपर तो कहते हैं स्टंपिंग के पॉइंट मिलेंगे, और इंडिया के जो विकेट कीपर है बैटिंग ऑर्डर नीचे, तो इसलिए एलिसा हीली सबसे बेस्ट ऑप्शन है, राइट हैंड बैट्समैन है। बाकी बेथ मूनी अभी वुमेन बिग बैश में सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, नंबर वन बैट्समैन भी है टी ट्वेंटी में अभी, और वुमेन बिग बैश में चार सौ से ऊपर रन सबसे ज़्यादा बनाए थे, तो सबसे बेस्ट बैट्समैन है। आप कैप्टन या वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो, अगर सेट हो गई तो बड़ी इनिंग खेलेगा और काफ़ी कंसिस्टेंट है। बाकी एलिसा पेरी ऑफ स्पिन बॉलर है, और अभी तक वुमेन हिस्ट्री में अगर देखो cricket में तो वुमेन की cricket की हिस्ट्री में सबसे बेस्ट ऑलराउंडर आज तक की है, राइट हैंड बैट्समैन है और यहाँ पे ऑफ स्पिन फास्ट बॉलर है, ध्यान रख के चलना। और बॉलिंग शायद कम करे क्योंकि वुमेन बिग बैश में ओवर इतने ज़्यादा नहीं किए थे, एक या दो ओवर कर रही थी, चार चार ओवर चार मतलब टी ट्वेंटी मैच में। सेकंड हाईएस्ट रन बनाए थे अभी जो big bash women big bash के सबसे ज़्यादा बनाए थे बेथ मूनी ने, फिर चार सौ आठ मारे थे यहाँ पे पैरी ने। तो दोनों एक्सपेक्टेड है कि पैरी यहाँ पे खेले क्योंकि इनकी जो कैप्टन होती है रेगुलर मैग लैनिंग वो अवेलेबल नहीं है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे अब पैरी आपको एक से दो ओवर भी करते हुए नजर आ सकती है। जिस तरीके की पिच बताई जा रही है कि फास्ट बॉलर को सपोर्ट करेगी, पैरी एक अच्छी ऑप्शन बन सकती है आपके पास वाइस कैप्टनसी की, अगर बॉलिंग करे तीन से चार ओवर तो। बाकी यहाँ पे तालिया मैग्रा ने भी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो रैंकिंग है वो नंबर फोर पे बैटिंग में, और अभी जो बिग बैंग बिग बैश गया उसमें बहुत कम बॉलिंग कर रही थी, रीज़न नहीं पता बॉलिंग क्यों नहीं कर रही थी, बस फाइनल में आके कुछ ओवर एक आधा ओवर बॉलिंग की थी, बाकी अदरवाइज बॉलिंग नहीं की थी और उनकी टीम ने फाइनल भी विन किया था। तो मैग्रा अगर बॉलिंग करे तीन दो से तीन ओवर और बैटिंग करे सेकंड राउंड तो इंपॉर्टेंट बनने वाली है, तो ध्यान रख के चलना। और जो फास्ट बॉलर है और पिच के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे अच्छा सपोर्ट मिल सकता है मैग्रा को बैटिंग प्लस बॉलिंग से। बाकी यहाँ पे है Ashleigh Gardner, right hand batsman, off spin bowler. अभी रिसेंट जो वीमन बिग बैश गया उसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थी, चार तीन थ्री थर्टी नाइन स्कोर के प्लस तेईस विकेट लिए, ऑफ स्पिन बॉलर है, इसलिए इनफॉर्म प्लेयर है। इस चक्कर में आप कैप्टन या वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, बहुत बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन या वाइस कैप्टनसी के लिए एशले गार्डनर, ध्यान रख के चलना। और नंबर वन टी ट्वेंटी बैट्समैन अभी रिसेंट में। अन्नाबेल सदरलैंड का भी वुमेन बिग बैश अच्छा गया था, तीन सौ तीस रन तो मारे, साथ ही साथ इक्कीस विकेट भी लिए, तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस सदरलैंड की भी रही थी। फास्ट बॉलिंग आपको करते हुए नजर आएंगी, राइट हैंड बैट्समैन है। तो ये थोड़ी ऐसी पिक है जिसपे लोगों का ध्यान नहीं, आप टीम में जरूर ले सकते हो स्मॉल लीग और इवन ग्रैंड लीग में। अगर मैग्रा बॉलिंग नहीं करेगी तो हाई चांस रहेंगे कि अन्नाबेल सदरलैंड बॉलिंग करेंगे, उसके साथ फिर सदरलैंड की इंपॉर्टेंस ज़्यादा रहेगी। किम गर्थ के बारे में अगर बात की जाए या फिर हैदर ग्राम में निकोला केरी, तीनों ही मीडियम फास्ट बॉलिंग करती हैं और तीनों ही अच्छी बैट्समैन है, तो तीनों में से कोई एक खेल सकते हैं। देखते टीम किसके साथ जाती है, जिसके साथ भी जाएगी वो ग्रैंड लीग की ही पिक बनेगी। बाकी Jess Jonassen second highest wicket taker रही थी वुमेन बिग बैश में और ऑस्ट्रेलिया की सबसे भरोसेमंद स्पिन बॉलर है और विकेट टेकर, तो प्लस बैटिंग भी कर लेती है। इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए, टीम से मिस मत करना, बहुत अच्छी बॉलर है। बाकी यहाँ पे है एलाना किंग जो रिसेंट की प्लेयर है, सत्रह विकेट बिग बैश में लिया और कंडीशन के अकॉर्डिंग देखे इंडिया की पिच के अकॉर्डिंग तो यहाँ पे आ, थोड़ा अच्छा कर सकती है, तो ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी डार्सी ब्राउन जो आज की पिच है फास्ट बॉलर के अकॉर्डिंग बेस्ट ऑप्शन बन सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बोला है फास्ट बॉलर को अच्छा सपोर्ट मिल सकता है और यहाँ पे बाउंस वगैरह ज़्यादा, तो डार्सी ब्राउन पे सिलेक्शन रेट बहुत कम है, अगर आपको थोड़ा डिफरेंट और रिस्क लेने का शौक है तो जरूर ट्राई कर सकते हो। मेगन शूट ने वुमेन बिग बैश में सबसे ज़्यादा विकेट निकाली, टीम में जरूर लेना और ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन या वाइस कैप्टनसी जरूर करना। बेंच में यहाँ पे ग्रेस हैरिस और फोबे लिचफील्ड, जो कि फोबे लिचफील्ड का वुमेन बिग बैश सीजन अच्छा रहा था, दो से तीन हाफ सेंचुरीज लगाई थी। लेफ्ट हैंड बैट्समैन अगर खेलेगी तो ओपन करेगी, वैसे चांस ना के बराबर है। Grace Harris fast bowler है, राइट हैंड बैट्समैन है, ऑलराउंडर है। इंपॉर्टेंट बॉलर के तो एलिस हैरी, बेथ मूनी, पैरी, मैग्रा, गार्डनर चारों इंपॉर्टेंट बनेंगे। अगर यहाँ पे मैग्रा कम बॉलिंग करेगी उस केस में सदरलैंड की इंपॉर्टेंस ज़्यादा रहेगी। इस पे जो भी खेलेगा वो ग्रैंड लीग के ही पिक बनेगा। सेफ ऑप्शन आपके जैस जोनासन और शूट रहेंगे। ये दो ऑप्शन ऐसे हैं जिनको आप टीम में ट्राई करना ग्रैंड लीग में, किंग और ब्राउन को। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ, आपके साथ मैं यहाँ पे चार से पांच ग्रैंड लीग की टीम दूंगा। आप सेम टीम को किसी भी ऐप में लगा सकते हो, आपको कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा और आप सेम टीम के साथ किसी भी ऐप में जा सकते हो। मेरी जो इन्वेस्टमेंट रहेगी वो विजन इलेवन ऐप पे रहेगी।
और काफ़ी अच्छी अर्निंग और विनिंग कर सकते हो। और आप डेफिनेटली यहाँ पे एक तो क्रेडिट का इशू नहीं आता, दूसरा एंट्री फीस बहुत कम है और ढाई साल तक खेल रहा है, अच्छी खासी अर्निंग करी तो आप भी खेल सकते हो। इस ऐप का लिंक का जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए रहेगा doctor D O C T O R, doctor डालोगे तो फ्री का बोनस मिल जाएगा। दूसरा fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो रेफर कोड का जरूर इसके लिए साइनअप करते हो जैसे मैंने आपको बताया। मेरी जो स्मॉल लीग की टीम रहेगी वो ये रहेगी, इसमें चेंज आप कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ये टीम क्रिएट करी है, या मैं गया एलिसा हेली के साथ घोष को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, भाटिया ना के बराबर चांस, अगर खेलेगी भी तो टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट नहीं है, वनडे ऐसे फॉर्मेट में अच्छा खेलती है। भाई एक और मैंने मूनी मंदना और यहाँ पे लिया पैरी के साथ। आप यहाँ पे वर्मा के साथ सकते हो कि पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकती है, बट ये है कि फास्ट बॉलर सामने टीम के अच्छे हैं, डार्सी ब्राउन है, अनाबेल सदरलैंड है, मेगन शूट है, तो शायद पहले भी निपट सकती है क्योंकि थोड़ा अग्रेसिव खेलती है, ध्यान रख के चलना। रॉड्रिक्स को मैं जस्ट फॉर्म की वजह से ही ले रहा क्योंकि वुमेन बिग बैश बहुत बेकार गया, बट एशिया कप में सुपर हिट रही थी तो चक्कर डिपेंड करता है। बाकी पैरी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके दे सकती है। बाकी दीप्ति शर्मा, एशले गार्डनर और मैग्रा के गया, मैग्रा अगर बॉलिंग कम करेगी तो फिर अनाबेल सदरलैंड की इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी। बाकी किम गर्थ, हैदर ग्राम और निकोला कैरी में से मुझे लगता है कोई एक खेलेंगे, तो यहाँ पे ध्यान रख के चलना। देविका वैद्य के चांस बनते हैं बट खेलेगी तो फिर भी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। बाकी बॉलिंग में जस जोनास और रेणुका और मैंने लिया मेगन शूट को। आप चाहो तो यहाँ पे एक ऑप्शन अच्छी है, वो है राजेश्वरी गायकवाड़, जरूर ले सकते हो। अगर थोड़ी सी बॉल टर्न करना स्टार्ट कर दे और पिच अच्छा सपोर्ट दे स्पिनर को तो यहाँ पे गायकवाड़ एक डेंजरस बॉलर बन सकती है। किंग भी एक अच्छी ऑप्शन रहेगी। और इसके अलावा डार्सी ब्राउन जिस तरीके से पिच बता रही है कि फास्ट बॉलर के लिए अच्छी है, रेड सॉइल है, तो यहाँ पे गेम चेंजर बन सकती है। कैप्टन बनेगा यहाँ पे दीप्ति शर्मा, वाइस कैप्टनसी मेरी एशले गार्डनर। बस इसलिए करो कि एशले गार्डनर का बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं, क्या पता फर्स्ट डाउन भी आ सकती है, सेकंड डाउन भी आ सकती है, थर्ड डाउन भी आ सकती है, तो इसलिए दीप्ति शर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ पे वाइस कैप्टनसी मैं कर रहा हूँ। गार्डनर को आपके वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी की जो ऑप्शन है उसमें है बेथ मूनी सबसे कंसिस्टेंट, स्मृति मंधाना, एलिसा पेरी, इनको ट्राई कर सकते हो। और अगर मैग्रा अगर बॉलिंग कर जाए तो वो भी एक अच्छी ऑप्शन बनेगी। बाकी ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहने वाली है मेरे अकॉर्डिंग ये रहेगी, ये जीएल की टीम टू रहेगी, ये जीएल की टीम थ्री रहेगी, ये जीएल की टीम फोर रहेगी। बाकी मैं स्मॉल और ग्रैंड लीग की final team after toss Telegram पे दे दूंगा, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक मिल जाएगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन इसको ज्वाइन कर लेना। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे बताया। तो मिलता है फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।